अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है Bheegi Raat। भीगी रात का वो पहर जिसमें पत्ता पत्ता पानी बहा रहा था, गीली मिट्टी की खुशबू महक रही थी और कीचड़ ही कीचड़ हर तरफ था। कच्ची सड़कों पर एक सन्नाटा छाया था। एकदम बरसती बारिश के साथ ही बिजली गिरजी और नूर जहां थम गए, ऐसे जैसे बिजली इस पर गनर हो। अरे ने बिजली तो गिरी थी लेकिन इस पर ऐसी गिरी के वो राख हो गए। बंगले का गेट के आला और एम्बुलेंस अंदर दाखिल हुई। आर्याना जहां के सामने इसकी लाडली और फूल जैसी नाजुक बहन थी, बल्कि इसकी बहन की लाश थी। वो वहीं डेढ़ हो चुकी थी। आंसू से भीगा चेहरा अल्फाटे कर सामने खड़े अपने भाई को देखा। खलील और रहमान ने नजरें चाड़ा ले, लेकिन उसकी आंखों में गुस्सा, वहशत और बदला लेने का जुनून था। आपा जहां मुझे इजाजत दे दें, घर के पास ही तो है, फॉर्म में दो घंटे में ही वापस इजा आएगी। तब इसके बेपनाह असरार और खलील की बेवजह ही ढील की वजह से इसे अपनी सहेलियों के संग फॉर्म पर पार्टी करने की इजाजत दे दी गई और वो फिर दो घंटे इज़ीत में गुजार कर वो दो रातों बाद जगह जगह के अस्पतालों से होकर घर को पहुंची। जाने कितने ही टेस्टों की सुइयां और पोस्टमार्टम की रिपोर्टें इससे ली गए। इस नूर जहां से जिसको आज तक झाड़ों का तनके तक ना चाबने दिया गया था। लारेब, लारेब, अनस पागलों की तरह घर में दाखिल होकर इसे आवाजें दे रहा था। जी भाई, वो किचन से निकली। कितनी बार कहा है मैं तुम्हारा भाई ने हो, तुम मेरी मां की औलाद ने हो, जो भाई कहो मुझे। मैं जा रहा हूं दो तीन दिनों के लिए, को भी मेरे बारे में पूछने ए तो कह देना मैं घर ही न आया। गार्डस को मैंने सब समझा दिया है। वो बोलते बोलते अपने कमरे तक आ गया और लारेब उसके पीछे पीछे। जी ठीक है, वो खामोशी से पलट गए। आंसू उसकी आंखों से निकलकर गालों पर ए और उसके सीधे गाल पर डिम्पल में आ गए। इसने फौरन कमरे में जाकर अपनी दवा ली। तुम मेरी मां की औलादने हो, ये जुमला सुआन सुआन कर और इसी जुमले की वजह तलाश करने में इसे जाने कितनी बार नर्वस ब्रेक डाउन हुआ और अब उसके पास आखिरी तीन मवाक़े थे कि वो इस तकलीफ को और बर्दाश्त कर सकती। हबीब खान ने अपनी पहली शादी के कई सालों बाद दूसरी शादी की, जिसकी वजह नेमत औलाद थी। दूसरी शादी के चंद माह गुजरे तो नसरीन बेगम, जो कि खान की पहली बीवी थी, अल्लाह ने उन्हें भी नवाज दिया और दूसरी बीवी नौरीन को भी यह खुशी मिल गई। नसरीन के हां बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम अनस हबीब खान रखा गया, जबकि नौरीन के हां अल्लाह ताला ने रहमत आतार। खान बेटी की पैदाइश पर ज्यादा खुश थे।
जो कि उनकी पहली बीवी को बर्दाश्त नहीं था। लारेब की पैदाइश के काछे अरसे बाद ही नौरीन को दोबारा औलाद की खबर मिली तो नसरीन ने अपनी चालाकियों का इस्तेमाल करते हुए इसकी जान ही ले ली। घर के तमाम मुलाजमीन गवाही देते थे कि नौरीन की गाड़ी की ब्रेक्स नसरीन ने ही बेकार करवा थी, लेकिन खान हबीब भी अब नसरीन और अनस के साथ वक्त गुजारते। लारेब घर में एक शोपीस की तरह रखी गई थी। को आता तो उसके सामने लारेब को शहजादियों की तरह पेश किया जाता कि वो खान हाउस की इकलौती बेटी है, लेकिन हकीकत बहुत लोग जानते थे और वो पाक ज़ात भी सब देख रही थी, लम्हा लम्हा इसके साथ थी। खलील कहाँ है? रजू आर्याना जहां ने रजू से सवाल किया। जहां बेगम अलिफा पर छत पर हैं, चारपा पे बैठे हैं और हाके पी रहे हैं। इस वक्त हाका क्यों पी रहा, वो खुद से ही बरबरा। और रहीम साहिब क्या कर रहे? अब वो ऊंचा बोली। जहां बेगम वो भी छत पर हैं, लेकिन हाका ने पी रहे। अब की वो और हैरान हुई क्योंकि दिन देरे सिर्फ इसका मियां ही घर में हाके पीता था और खलील रात के पह। वो क्यों ने पी रहे? सवाल किया गया। रजू बोली, वो कहते हैं जब तक नूर जहां बीबी का कातिल ने मिलता तब तक हुक्का मुंह को ना लगाएंगे। आर्याना ने आंखें बंद कर ली और आंसू उसकी आंखों से गिरने लगे। आज याराओ है ना? आर्याना ने सवाल किया। जी, रजू ने जवाब दिया। जाओ गाड़ी तैयार करवाओ, दरबार में नूर की जगह अब हमारी हाजिरी लगेगी और दुआ उसके कातिल के सामने आने की होगी, इसकी बूटी बूटी कुनबे नोचेंगे। वो लब चाबा कर शदीद गुस्से में बोली। जी जहां बेगम गाड़ी तैयार करवाते हैं, रजू कहकर चली गए। आर्याना के जेहन में इसकी हरियाराओ की तैयारी इग और वो वही बैठ गए। रहीम साहिब अब को कभी औलाद की कमी महसूस न हुई किया ने बेगम कभी न हुई। नूर जहां मेरी भन भी है और बेटी भी है। वो भले मुझे कहती रहे कि साली हूं मैं आपकी, लेकिन मेरे लिए वो औलाद की कमी को पूरा कर देती है। उसी रात आर्याना ने अपने शौहर से औलाद का सवाल किया तो इसने नूर जहां को ही अपनी औलाद की कमी में भरपूर पाया। वो थी ऐसी चंचल सी के बेटी और बहन दोनों का प्यार सबसे लेती। आर्याना अब और फूट फूट कर रोने लग गई थी। मेरी भी तो जान थी, वो हिम्मत थी, मेरी अम्मा अब्बा मेरे हवाले कर गई थे इसे, और अब वो मेरे से दूर, वो और काछे न कह सकी और मुंह आपा कर रोने लगी। रजू अंदर दाखिल हुई जहां बेगम गाड़ी तैयार है। इसने सर अल्फाटे आलिफ आंसू से भीगा चेहरा लिए वो दरबार को चल दी। कुनमन सी बरसात थी, नीनी मोतियों की सूरत में पानी बादलों से गिर रहा था। वो दरबार पहुंची तो दुआ मांग कर पीछे हटी, धागा लिया और थोड़ा ऊंचा बोली, वो राख हो खाक हो और हम तमाशा जरूर देखें। रजू भी साथ में बोली आमीन। आर्याना बोली साम आमीन।
बेगम जहां वो बीबी नूर जहां जब भी दरबार आती उनसे जरूर मिलती थी। रजू ने एक कोने में बैठी बुजुर्ग औरत की तरफ इशारा किया। आर्याना नम आंखों से इसकी तरफ चल दी। खास जाकर बैठी, सलाम लिया और बोली, बुजुर्गो नूर जहां की आपा आर्याना जहां। वो औरत बोली, मत बता मुझे तो कौन और कौन ने लग गया मुझे पत्ता तेरी आंखों से। खौफ ज़दाने हैं न मायूस हैं, नूर की तरह चमकती हैं पानी से। आर्याना ने लब बेनिच लिए और आंसू रोके। बुजुर्गो नूर मर गई है, बल्कि मारी गई है। तो क्या हुआ? मरना तो सबको है, मारी गई है तो भी मरी ही है ना। बुजुर्गो वहशी दरिंदे ने इसकी इज्जत लूटी और उसका गला दबाया। शशशश खामोश जानती हूं मैं, अब से तो हाजिरी देने ही और अगर मेरे पास है तो खामोश रहना। वो औरत इसके चेहरे को देखकर बोली। आर्याना हाथ से हाथ मिलाकर अल्फाटे गई। इस औरत ने इसको प्यार दिया और दोबारा जियाक कर बैठ गए। अनस को एक हफ्ता होने को था को अता पत्ता ने था। लारेब घर में ही रहती थे, घर ही पढ़ाने एक टीचर आ जाती और यूं वो बीए के इम्तिहानात की तैयारी कर रही थी। प्राइवेट ही सही इसको इजाजत तो थी ना कि वो पढ़ ले। शाम को वो पढ़े से फारिग हुई तो मौसम ने सही इसका दिल मुचलाया और वो छत पर भाग गए। बारिश। एक पुराने कस्बे के साथ ही छोटा सा शहर था जहां हबीब खान का मकान मुकीम था और इस छोटे कस्बे में आर्याना जहां के वालिद का घर मुकीम था। खलील अक्सर ही इसी शहर में रहता था, काम के सिलसिले थे। वो बारिश में खूब खेलती थी। एक मुलाजमा इसके पीछे ही रहती थी, नसरीन बेगम जासूसी पूरी करवाती थी। खुद तो हर महीने खान साहिब के साथ कभी कहीं तो कभी कहीं होती थी। वो बारिश में खूब मजे कर रही थी। पानी पाँव से अलिफा चलत हाथों में भिड़कर पानी चेहरे पर फेंकती वो चंचल और शरारत लग रही थी, लेकिन वो बिल्कुल ऐसी नहीं थी। वो हर हाल में अपने आप को खुश ही रखती थी। वो बारिश से भरपूर तरीके से मजे ले रही थी। अचानक इसकी नजर नीचे गए तो गाड़ी के साथ टेक लगाए को बिगवर इसे देख रहा था, बल्कि जायजा भी ले रहा था। वो फौरन पीछे हटी और नीचे चल दी। लारेब बात लेकर निकली तो बेख्याल ही इसे होश आया कि इसकी रिपोर्ट्स आज आनी थीं। कई दिनों से इसको चक्कर आना मामूल हैगी थे। देखते देखते इसकी आंखों से पानी और सामने धंधुलापन आ जाता था। इसने काछे दिन पहले ही टेस्ट करवाए थे, लेकिन रिपोर्ट्स ने देखी थी। इसने दराज से वो रिपोर्ट्स निकाली और अपने हैंड बैग में डाली, मोबाइल पकड़ा और सीढ़ियां आतरनी लगी। वो मुलाजमा जो हर वक्त सर पर रहती थी, उसकी तैयारी देखकर खुद ही चादर ले और उसके साथ चल पड़ी। गाड़ी वो खुद चलाती थी तो मुलाजमा पिछली सीट पर बैठ गए और उसने गाड़ी अस्पताल की तरफ बढ़ा दी। रहीम साहिब रोटी खा ले, तीन दिन से अपने काछे ने खाया सवाए चाय के साथ पापों के। आर्याना जहां कमरे में खाना लेकर ए और अपने उसी अंदाज में बोली जैसे रहीम के घर वाले बोलते थे पंजाबी लहजे में। नहीं आर्याना जहां दिल ने है। क्यों ने है? आर्याना ने पूछा।
बेगम सब जानती हो, फिर सवाल क्यों करती हो? वो अलिफाटे कर बाहर चलेगी। वो उनके पीछे लपकी। रहीम साहिब राकिए नूर जहां का वास्ता खाना खा लें। चलते कदम राग गी और आर्याना जहां ने खुद पर जब्त करते हुए अपनी बात मनवा ही ली। यार अनस तो कम अज कम घर में अंकल को ही बता दे, तेरे से कौन सा पहली बार यह गलती हुई है। लड़कियों को तो पत्ता ने किया समझता है, पकड़ा कैद किया, ज्यादती की और जिंदा भी ने छोड़ा, मार दिया। वो पत्ता भी है कौन थी। जहां बंगले की रानी समझ ले तो इस कस्बे का सबसे मशहूर और इबा घराना है, वो ताज है, क्या लगता है तो बच जाएगा। तेरी गलत फहमी है। तीन चार दोस्त अनस पर अपनी अपनी धौंस जमा रहे थे, लेकिन वो आम सा खड़ा था और घूंट घूंट अपने आप को नशे में डुबो रहा था। उन कुछ लड़कों का ग्रुप था, लेकिन सबसे ज्यादा वही बदकिरदार था और बेहिस भी था। इसके नजदीक औरत का अच्छे ने थी, जब परवरिश ही अपने हाथों में ना हो तो औलाद भी अपने वालिदैन को वही सब देती है जो वो उनको देते हैं। बात सारी माहौल की और तरबियत की है। वो अस्पताल पहुंची तो अपने मोबाइल से डॉक्टर के नंबर पर मैसेज कर दिया। वो लारेब को बहुत देर से जानती थी और यही वजह थी कि वो लारेब से खास लगाव भी रखती थी। थोड़ी ही देर गुजरी थी, अभी इसे बाहर वेटिंग एरिया में इंतजार करते हुए नर्स ने आकर उसका नाम लिया और मुलाजमा को वहीं ठहरने का कहा। कभी मेरी तरफ से ध्यान हटाकर कहीं और भी नजरें आमा लिया करो। लारेब का मुलाजमा को बस इतना सा कहना था कि ये इसने पैकेज लगाया और नसरीन को रू रू कर ये बात बता दी, जिससे नसरीन को फर्क ने पड़ता था। वो जानती थी लारेब अपने माइग्रेन और नर्वस के लिए डॉक्टर पर आती है। सलाम के बाद वो डॉक्टर के सामने बैठ गई और रिपोर्ट्स उनके हवाले कर दी। इस दौरान भी इसकी आंखों के गीसिया मंजर आया था, मगर वो बिल्कुल आराम से बैठी रही। रिपोर्ट्स एक ने, दो ने, तीन ने, बल्कि बहुत बार डॉक्टर पर चाकी थी और हाँ वो लारेब की ही थी और जानलेवा बीमारी भी लारेब की ही थी। अनस पूरे एक हफ्ते बाद घर वापस आ गया था। अपने कमरे में वही मजे और अय्याश करता अनस खान। आज़ादी की ये दुनिया बस का अच्छे ही देर की है, सजा तो कैद भी ने, सजा तो वो है जो खुदा ताला दे। आखिर खलील भी कब तक हुक्का पीता और हाथ पर हाथ धुरे बैठा रहता। इसने हबीब खान का चप्पा चप्पा अपने पास महफूज कर लिया था। वो बदला लेना चाहता था और दो गाना लेना चाहता था। वो जरा से इंतजार में भी था। वो खुद अकेला सबका अच्छे करना चाहता था और बाकियों को खुशखबरी देना चाहता था कि इसने दागन्ना बदला लिया है। रहीम खान ने भी अपनी जदोजहद के बाद नाम पत्ता सब निकलवा लिया था। खलील छत पर उन्हीं के पास जा रहा था। वो बस रहीम को सब बताना चाह रहा था। सारी बात बताने के बाद ऐसा कर साले, एक बदला तो ले ले, एक बदला में इस खबीस की एक अदद बहन भी है। रहीम खूनी आंखों से बोला, लेकिन खबरदार जो तुमने काछे ऐसा किया जैसा नूर के साथ हुआ था। आर्याना जहां छत के दरवाजे पर खड़ी बोली, आपा जहां तशरीफ रखिए। खलील ने अलिफाटे कर जगह दी।
बैठ जाओ लाले में कौन सा अब तुमसे रोज मलती ये जो तुम्हारी नीली आंखें हैं ना। नूर जहां की भी तो वो आधा जुमला छोड़कर बात की तरफ माज है क्यों ने काछे बताया। वो दोनों को बारी बारी देखकर बोली, हम दोनों आपको खुशखबरी देना चाहते थे। चुल्लू अच्छा है ना लग गया पत्ता तुम है, रहीम बोला। हम मम्मम आर्याना बोली, इसकी भुन को खबरदार जो तुमने हाथ भी लगाया, तुम मेरे भाई हो, नूर जहां के भाई हो, पाक रहना है तुम्हें। किसी औरत की इज्जत ले लेने से क्या तुम्हारी इज्जत में इजाफा होगा? बिल्कुल ने, आर्याना बोली तो वो सर का गया। रहीम साहिब बोले, चल ये छोड़ अभी, इसका बाप इजा एक बार बाहर के मुख से फिर देखना कैसा हशर करते पूरा कस्बा देखेगा। इसके बाप का इंतजार क्यों है? आर्याना बोली, अरे बाप को भी तो करतूत पत्ता लगे ना, अंजाम इसका बहुत बाड़ा है हमारे हाथों। रहीम ऐसे बोला जैसे इसे दांतों तले चाबा रहे हों। डाक में जिंदा हूं, खुश हो, जब तक अल्लाह ने चाहा बस तब तक मैं ठीक हो, बस ये दवाइयां लेती रहूगी। लेकिन वो सब नहीं। लारैब खड़े होते हुए बोली, डाकड़ भी इसके साथ खड़ी हुई सारी बातें समझा दी हैं तुम्हें, और गिले लगाकर इसे राखसत किया। बीबीजी देर लगा दी बड़ी अपने खैर तो है ना। लारैब इसकी बातों को इंसाना करती हुई आगे बढ़ती चली जा रही थी। दवाइयां ली और गाड़ी में जाकर बैठी। अब उसका इरादा मावी देखने का था। इसने सिनेमा की तरफ राके ले लिया, दो टिकट्स लें और जरा फासले पर लेकर मुलाजमा को बिठा दिया, खुद कोने वाली जगह ले ली और कब के राके आंसू बहाना शुरू कर दिए। को इतना बड़ा और अच्छा सिनेमा नहीं था, वही मोई थी जो हर महीने ही इस सिनेमा में लगती। अंटेरूल आया तो सब बाहर आंदर हुए। लारेब ने जल्दी से आंसू साफ किए और मुलाजमा को देखा, वो भी शायद बाहर गए थी। वो हर मर्तबा आती थी और हर वक्त ही तो साथ होती थी, इसको भी सबकी जगहों का पत्ता था। क्या सोच थी इसके बाप की, बस लड़की को यूनिवर्सिटी ने भेजना क्योंकि वहां जाकर खराब होती है, लेकिन यहां वहां जाने की इजाजत आम थी। सामने खड़ी एक टीन एजर लड़की को देखकर लारेब ने सोचा वो किसी लड़के के साथ आम हंसी मजाक कर रही थी। वो दोनों अपनी अपनी सीटों के पास ही खड़े थे। एक सेल्फी लेकर वो दोनों बैठ गई। लारेब ने जरा सा अपने साथ देखा तो मुलाजमा वापस जाकी थी और वही लड़का जो कल भी इसे अपने घर के बाहर नजर आया था वो उसी को खामोशी से देख रहा था। लारेब ने आंखें मिलकर दोबारा देखा और गौर से देखा, हाँ ये वही था। लारेब ने इग्नोर करना बेहतर समझा और मूवी दोबारा शुरू हो गए। मूवी के दौरान की लारेब मुलाजमा को वॉशरूम का कहकर बाहर ए और आदेर अल्फादेर ठलने लगी। इसे पत्ता ने क्यों वहम था कि वो बाहर जरूर आएगा और वही हुआ, वो बाहर आया और उसके करीब आया। मसला क्या है आपका मिस्टर? लारेब ने फौरन सवाल किया। मिसेस कह लो आपको, वो भी उसी लहजे में बोला। लारेब ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें इसे दिखाईं। हैं कौन अब सवाल किया गया।
जी पिछले कई दिनों से आपका आशिक वरना माज नाम है, मेरा शाह आगे लगाते हैं। लातीब इसकी इस रवैये से हैरान हो गए। क्या अब मुझे अब मेरे आरद नर्द नजर मत आइएगा, लारेब ने गुस्से से कहा। मिस लारेब हबीब खान पिछले इतने दिनों से आपके घर के सामने चौकी लगाए बैठा हूं, दिन रात आपके पास रहता हूं और आपको खबर ही नेवा, और अब जब नजर आ गया तो आप ऐसे कह रही। वो शोखी अंदाज का मालिक था तो वो अलनी हर बात रवानगी में ही कह रहा था। फिक्र न करें अब वो लारेब को खामोश देखकर बोला। इस वक्त लारेब की आंखों से सियाही गुजर कर गए थी। मैं अब रिश्ता ही भेजूंगा और वापस चला गया। लारेब वहीं खड़ी रह गई। इसकी हालत पहले ही खराब थी और अब ये इसने मुलाजमा के नंबर पर मिस्ड कॉल दी और गाड़ी में चली गए। मुलाजमा समझ गए और बाहर एक वो गाड़ी में बैठी मुलाजमा का इंतजार कर रही थी कि अचानक इसकी नज़र सामने पड़ी तो मुलाजमा उसी के साथ बाहर आ रही थी। लारेब को तफ्श हुई, वो फौरन गाड़ी से बाहर। तुम उसके साथ क्यों आ रही हो? लारेब ने पूछा। बीबी जी वो इनका पर्स खो गया है, इनको पैसों की जरूरत है, तो अगर आपको पाँच सौ या एक हजार के मदद कर दें तो कौन सा घाटा हो जाना। लारेब ने एक नज़र मुलाजमा को देखा और फिर गुस्से की नज़र से मास को तुम गाड़ी में बैठो जरा, वो मुलाजमा को देखकर बोली और वो खामोशी से बैठ गए। क्या मसला है आपका, क्यों मेरे पीछे पर गी है ये मुलाजमा? अब जो सबको वो वो बताएगी जिसका को अंदाजा ने अब क्यों मेरी जिंदगी को और मुश्किल बना रहे, आगे पत्ता ने कितने दिनों की रह गई है। वो आराम से बोली, आंखों में नमी खुद ब खुद आता रहे। लारेब अपने जानती मैंने इस दिन बरसात में भीगते आपको देखा और मैं वही रह गया, प्यार करता हूं आपसे, रोज आपके घर के सामने होता हूं। इस दिन इत्तेफाक था मैं आपके घर के आगे से बस गुजर रहा था और नजर मोती पे पड़ी और राग गया। गाड़ी से बाहर निकलकर आपको देखने का जवाज दीवाना था, लेकिन अब रोज अब मेरी आंखों में रहती है। प्लीज मिस्टर मुझसे को तवक्को ना रखिएगा, मेरा दिल पत्थर का हो चुका है, क्योंकि दुनिया का हर बंदा मुझे ही पागल मिलता है। वो कहकर बैठ गई और गाड़ी रूरस करने लगी। बीबी जी कितने पैसे दिए तुम्हें? तो मैं नसरीन आंटी के हवाले करती हूं, घर जाकर एक अजीब सियापे मेरे सर लादा हुआ है। हर बात में तुम्हें क्यों बताओ? तुम ऐसा किया करो, मैं जब कहीं भी आया जाया करो ना तुम आ तो मेरे गिले में रस्सी डाल दो, आ अपने ताका एक दूसरे के कंट्रोल में रहे। वो आज शायद सबसे तंग आ चुकी थी, अपने अंदर कितनी भी महरूमियां कैद किए हूं वो अब थक गई थी, वाकई थक गई थी। जहां हाउस अब मामूल पर इचाका था, लेकिन नूर जहां का केस सुआन कर कस्बे की अब को बेटी बहन घर से भी निकलती तो पर्दे में निकलती। आर्याना के पास बड़ी बेआरी अमा अब भी आती और एक ही जमला ले सलाम बोल कर जाती। बहुत अफसोस हुआ, अल्लाह हर बेटी की हिफाजत करे और इसे भी जन्नत नसीब करे। आर्याना खामोशी से सुआनती रहती। आज दोबारा याराव थी, वो दरबार की तैयारी में थी।
आर्याना गाड़ी में बैठने लगी तो उसकी नज़र सामने लान में सफ़ेद चादरों पर पड़ी। वो देखकर हैरान हुई। फिर वहां रजू को भेजकर इत्तला मंगवा तो पत्ता चला एक माह गुजर चुका है नूर जहां को गी हुए रहीम साहिब ने कुरान खानी रुकेवा है। दिल दोबारा भौजल हुआ, आंखें आंसुओं से दोबारा भीगी। आर्याना हौसला करके गाड़ी में बैठी और गाड़ी भरने लगी। घर का गेट के आला तो अनस की फरारी बाहर निकली और लारेब ने अपनी गाड़ी पीछे कर ली। लारेब के पास छोटी गाड़ी थी लेकिन नी मॉडल की ही थी, जो उसके पास आने से हिली अनस की मलकियत थी। इसने शाही सवारी के निकलने का इंतजार किया और फिर अपनी गाड़ी अंदर की। साथ ही वो अपने कमरे में भागती हुई। इसे शदीद अल्फाल्ट की कैफियत हो रही थी। थोड़ा रिलैक्स होने के बाद इसने मुलाजमा से खाना मंगवाया और खाकर मेडिसिन ली। वो अपने कमरे में टीवी देखते देखते ही सो गए। दरबार में खूब रौनक थी। दुआ के बाद देगें बांटे गए आर्याना की तरफ से तो आर्याना उसी औरत के पास बुजुर्गों सलाम प्यार दिया से पर, और वो औरत बोली, पकड़ा गया जा पकड़ा गया, इसके साथ ऐसा करो कि दाग खुद पे इना और बदला बराबर हो जाए। आर्याना ने खुशी से उनके हाथ चूमे और अल्फाटे गए। चिल्लू रजू घर चिल्लू। वो इनाफाना घर पहुंची तो रहीम साहिब तो पुरसुकून बैठे थे। कुरान खानी भी हो चुकी थी। आर्याना ने सारी बात रहीम को बता कि बुजुर्ग औरत ने क्या कहा है। वो मुस्कुराया और बोला, अपने भाई से पत्ता करो। आर्याना ने फोन मिलाया और खलील ने भी यही कहा कि आपा दुआ करो कत्ल ना हो जाए ये मेरे हाथों। और फोन बंद। आर्याना अब परेशान हो रही थी। बोल अब क्यों किया था तूने मेरी बहन के साथ ये सब, तुझे क्या लगा था चिल्लू एक माह गुजर गया, सब उसकी मौत भूल गई होंगे, चल इसकी छोड़, दुनिया अब तेरी याद रखेगी, तेरा वो हशर होगा कि हर इज्जत लौटने वाले को अपनी इज्जत की पड़ जाएगी जो कि इसके पास होगी ही नहीं। तुम जैसे दरिंदों के साथ किया होना चाहिए और किया ने ये खुदा जानता है, लेकिन मैं भी काछे करके छोड़ोगा तुम्हारा। वो गुस्से से गिराया। अनस ने होश और बदहवास सामने कुर्सी से बांधा हुआ पड़ा था। इसे नूर जहां याद इसको भी इसने ऐसे ही बांधा था और यूं ही हवास गाम किए थे। अनस को पहली बार अपनी गलती का एहसास हुआ था। वो अब कैद में था खलील की। दो माह तक ये ऐसे ही रहेगा। मेरी बहन दो घंटे इससे ज्यादा तकलीफ में थी, अब ये इससे कई गुना ज्यादा सजा पाएगा। मुन्ह में एक नवाला न डालना, इसके जिंदा रखने के लिए आसी पानी के घूंट को भी तरसाओ। वो लब चबा कर बोला। अनस खौफ और तकलीफ की शिद्दत से ही बेहोश हो गया। लारेब की आंख तहज्जुद के वक्त के आली थी।
इसने नफल अदा किए और खुदा के आगे अपने दर्द वो रोज आंसू की तरह बहाती थी और आज भी वो वही कर रही थी। आर्याना जहां भी दुआ के लिए हाथ अलिफाटे थी और अलिफ वो नूर जहां के साथ लारैब के लिए दुआ करती कि इसकी इज्जत सलामत रहे। वो एक इंसान थी जिनमें इंसानियत पा जाती थी, रहम दिली, खुदारी और सबसे बड़ी बात दर्द सहमे की ताकत रखती थी तो दर्द समझने की भी। दोनों एक ही वक्त पर दुआएं करती और एक सिर्फ रोती तो दूसरी रोते रोते मांगती। रोना ही काफी होता है और रोकर मांगना भी। वो अपने सामने बैठा ले और आंसू जारी कर दे तो समझ जाना तुम उसके करीबी बंदे हो, वरना ये मौका भी बड़ों को नहीं मिलता। जिसे चाहे वो अता करता है और जिसे चाहे दे कर ले लेता है, ये भी इसका करम है। अनस की हालत बिगड़ी हुई थी। खलील तहज्जुद के वक्त घर पहुंचा तो आर्याना के पास आ गया। वो हाल में ही जानमाज बजे बैठी थी। आ गया आपा, वो बोला। क्या किया है? आर्याना बोली, यकीन करो आपा काछे ने किया। क्यों? आपा रहने दो ना, जितनी सजा इसकी मेरे हाथों लिखी है मलती रहेगी, इसे क्यों हलकान हुई हम और आपा वो सिर्फ नूर का ने बल्कि बहुत सी मासूमों का कातिल है। आर्याना थके कदमों से अलिफाटे और बोली, खलील अल्लाह के हवाले तो भी और उसकी सजा भी। और कमरे की बर्फ चली गए। लारैब सुबह अलिफाटे तो आस की तबीयत बोझल सी थी। इसने नजरअंदाज करते हुए अपने आप को फ्रेश किया और नीचे बाबा जानी अब वो सीढ़ियों पर ही थी जब इसकी नजर सामने हबीब खान पर पड़ी। लारैब फौरन उनकी तरफ लपकी। हबीब ने इसके सर पर हाथ रखा और पूछा, भाई कल का घर ने और तुम अब तक सुकून से सोती रही। नसरीन बेगम ने मुंह चढ़ाया, बाबा जानी मुझे क्या पत्ता हो वो कहाँ जाता है कहां से आता है। लारैब बोली, अरे खान साहिब रहने भी दी, इसने भाई समझा हो कभी अनस को तब है ना। आप बस जल्दी करें, मेरा बच्चा पत्ता ने कहा होगा, किस हाल में होगा। नसरीन बेगम चढ़कर बोली तो लारैब बोली, आंटी भाई तो तब समझती ना जब आप मुझे मां कहने का ओहदा देती। लारैब बोलकर पलट गए। अपने कमरे में आकर उसका दिल हल्का हो गया। को प्यार ने था इसके पास को भी ने, लेकिन इसको यकीन था सत्तर माओं से ज्यादा प्यार करने वाली जात है एक, वही खुदा है, वही खुदा है। बारिश में भीग रही थी वो दोस्तों के हमरा। मैं इसे कब से देख रहा था वो अनजान थी। काफी वक्त गुजर गया। मुझे वो हसन की पोटरी लग रही थी। एक एक अदा इसकी सबसे निराली थी। हसीनाओं की मलिका थी वो, खूबसूरत तरीन। वक्त गुजर गया, सारी सहेलियां चली गए, वो वहां रह गए। मैं नशे में धुंध था, वो शायद अपनी गाड़ी का इंतजार कर रही थी। मैं इसकी तरफ बढ़ा और पत्ता ने कैसे और कब वो मेरे हाथ में एक जोर जबरदस्ती के साथ ही मैंने बरसती रात में इसको बहा दिया। वो रोती रही, चीखती रही, लेकिन मैं शैतान के रूप में अपनी शैतानियत दुखा गया। देखा तो इसकी सांसें चल रही थी।
इसके डब्बटे से इसका मुंह बांधा और फिर इन हाथों से गला दाबा दिया और वहां से फरार हो गया। अनस बोलता गया, बोलता चला गया, को बात झूठने थी, सब सच था। खलील और रहीम का जब्त टूटने को था। पुलिस ने एफ आई आर काटी और अनस को हिरासत में लिया। हबीब तक ये बात पहुंच गए तो वो तो इना अफाना घर से निकले, किसी को कुछ ने बताया, बस खुद ही मसले को सुलझाना चाहा। लारेब चाय लेकर छत पर एक मुलाजमा, शुक्र है इसके साथ ने थी, बल्कि नसरीन को रिपोर्ट पेश कर रही थी। वो गल के पास इतो सांसें अटक गए, वो वही खड़ा था। माज लारेब की ज़बान पर उसका नाम आ गया। माज ने कुछ ने का बस इसकी तरफ देखता रहा। लारेब फौरन पीछे हुई और नीचे एक अपने कमरे में आकर सोचना चाहा कि ये कौन है और क्या इसने सच में पहली नजर में राख कर माबुद की वाबवा मोहब्बत भी किसी को हुई मेरे से, तो इस दौरान जब मैं खुद को संभाल नहीं सकती तो मोहब्बत किया खाक रखोगी। सिनिम बेल कर वो लेट गए तो फोन बजने लग गया। इसने बगैर देखे अल्फाटे आलिफ। हेलो लारेब बोली। हाँ माज खुश होकर बोला। मैं माज। लारेब ने फोन कान से हटाकर देखा और फिर कान को लगाया। मेरा नंबर कैसे लिया तुमने, जल्दी बोलो लारेब तेजी से बोली। वो आपकी वफादार मालाजमा ने मैंने कहा पैसे वापस करोगा ना तो नंबर दे दें, शायद वो खुद ना दें तो नाम के साथ नंबर दिया इसने। लारेब हबीब खान वो फखर से बोला। लफंगे मेरा नंबर अभी डिलीट करो और मुलाजमा से राब्ता करो। लारेब फोन काटने लगी तो वो फौरन बोला। लारेब जी बात सुने, मैं अब से प्यार करता हूं, पहला प्यार हुआ है, समझ ने आ रहा किया करो अब बताएं ना, वो बच्चों की तरह बोला। लारेब को गुस्सा आया, मैं तो इदिन जैसे यही करती रहती हूं ना, क्या करती अब। इदिन माज शरारत से बोला। पागल इंसान। लारेब बोली। प्यार में आपके, वो प्यार से बोला। लम्हे भर को लारेब की धड़कन राकी, वो लहजा झूठाने था। लारेब ने फोन बंद कर दिया। इस दुनिया के सारे पागल मेरे प्ले क्यों पड़ जाते। वो दवा लेकर दोबारा लेट गए। वो पुलिस स्टेशन पहुंचे तो अनस की हालत देखकर वो परेशान हुए। जगह जगह तशद्दुद किया गया था और वो सब एया खलील का काम था। खलील और रहीम आमने सामने बैठे थे। हबीब खान आपका बेटा और पूरी कहानी पुलिस अफसर ने सुआना। वो कुछ बोलने के लिए ने रहे थे। जो चाहे करें अब मुझे को अतराज ने, और वापस पलट गई। उनका दिल रो रहा था। जवान औलाद जब वहशी जानवरों वाले काम करे तो खुद को लानत मिलालत करने के अलावा काछे बाकी ने रहता। वो घर पहुंचे तो नसरीन ने सर चढ़कर सारी बात सुआन ही ली। लारैब भी पास ही थी। नसरीन भुत का अच्छे बोल रही थी, अब इसको छोड़, ये बेचारा खाना ने खाया होगा, दर्द में होगा, क्या सोच रहा होगा। कितनी अजीब हो तुम नसरीन, जो औलाद वो भी बेटा। लड़कियों की इज्जत लूटता है वो वो बेचारा है। बोलो ना वो बेचारा है। को उसकी जमंत को ने जाएगा सुआन लो तुम हबीब खान बोलकर कमरे में बंद होगी, जबकि वो बोलती रही। आपा खलील की आवाज पर सर अल्फाटे आलिफ।
बोल खलील। आर्याना बोली। खलील ने जब उन्हें बताया कि इसका बाप खुद सजा के लिए छोड़ गया है तो वो बहुत खुश हुई। शुक्र है खुदा का इसके बाप ने इंसाफ दिखाया। खुदा इसकी बेटी की इज्जत की हिफाजत करे, आमीन। वो आमीन भी खुद ही बोलकर चाप हुई। खलील इसको अंजाम तक पहुंचा देना, आधा ना छोड़ना। और तेरे भाई जी कहाँ हैं? आपा हुक्के पी रहे हैं अलिफा पर छत पर बैठकर। चल अच्छा है। आर्याना जानमाज बुझाने लगी और नफल अदा किए। नसरीन बीबी को ड्राइंग रूम में आया है, दो औरतें हैं। अच्छा तुम चिल्लू में आती हो। नसरीन अलिफाटे कर ड्राइंग रूम में दाखिल हुई और सलाम ली। नसरीन की हालत ठीक नहीं थी, बाहरी मेकअप से भी इसके आंखें और मारिझा हुआ चेहरा नजर में था। आपकी बेटी है ना, हम रिश्ते करवाते हैं, अगर आप चाहें तो हमारी नजर में एक दो रिश्ते हैं, आप देख लें तो। अरे अजीब औरतें हो तुम दोनों, पत्ता ने कहां से आकर बैठ गए। रिश्ते करवाते हैं चिल्लू अलिफाटेओ और चलती बन्नू। नसरीन तब कर बोली। वो दोनों औरतें भी बड़बड़ाती हुई अलिफाटे पड़ी, लेकिन अपना कार्ड वहीं छोड़ आए और बाहर खड़ी गाड़ी में बैठ गए। बेटा क्या फजूल औरत थी, हम इस अदाकारी में और हिस्सा न ले सकते। अरे आंटी अभी तो पहली बार था ना, प्लीज अब जितने पैसे मांगोगे दूंगा। अब उम्मी को भी अपने मनाना और सिर्फ इसी रिश्ते की बात करना, आहिस्ता आहिस्ता पौगा सब अब देखना। माज ने अपनी माँ को रिश्ते ढूंढती देखा तो उन्हीं औरतों से बात की और प्लान बनाया जो अब बेच एक फीसद भी कामयाब ने था। वो उन्हीं औरतों को उसके घर भेज रहा था ताकि वो इसकी माँ को भी इसी रिश्ते का कहे। करते हैं हम तुमसे मोहब्बत, मालूम ने कौन सी वाली, लेकिन मोहब्बत है पहली और अदा है निराली। पहली अदा में बहे प्यार को क्या नाम दूं, बोलो ने हुक्म दो और मैं लब्बैक लब्बैक हो जाऊं। माज ने मैसेज सेंड किया। लारैब खाना खाकर कमरे में एक आज को भी इसके साथ टेबल पर ने था, लेकिन वो मुलाजमा जरूर थी। कमरे में आकर उसने दवा ली और लेट गए, ना मोबाइल देखा ना काछे, और बस आंखें मूंद ले। कर्ब से इसकी आंखों में आंसू। कभी कभी इंसान बिलावजह आदास हो जाता है, लेकिन जिस इंसान के पास वजह हो को इससे ने पूछता पत्ता है क्यों, क्योंकि वो अपनी आंखों में अपने चेहरे पर एक ऐसा पर्दा गिरा लेता है जैसे इस पर्दे के पीछे एक खाली मैदान हो, सब्जे से भिड़ा हुआ आंगन हो, ठंडी हुआ हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, एक मैदान होता है, लेकिन सूरज की तपश सा जलता हुआ। इसने आहिस्ता सी चाकारा मामा जानी और आंसू नरगी बंद आंखों से दोबारा बोली, मामा जानी वापस आ जाएं किसी रूप में, फिर दोनों एक साथ वापस जाएंगी। लेकिन अब की बार मोबाइल बजने लग गया। बेशक अच्छे लोगों को इशारा मिलता है। इसने आंखें खोली और फोन अल्फाटे आलिफ नंबर था को।
लारेब हेलो। जी जी, अब तो आप इस नंबर को जानती होंगी, इसीलिए नया नंबर लिया, मुईज़ बोला। लो जी, एक तो तुम्हें चीन ने ना मुझे चीन लेने दोगे, लारेब थोड़ा सा गुस्से में बोली। चीन इजारू को सुकून मिल जाए, धड़कनों को करार इजा, अगर आपके नाम के आगे मेरा नाम इजा। मुईज़ अपने शरारती लहजे में बोला। लारेब के चेहरे का एक रंग गया और दूसरा आया। क्यों इसे वो शख्स सच्चा लग रहा था? वो समझ नहीं पा रही थी, अब वो अगर समझ जाती तो अपना आप भी खो देती। लेकिन इसने आवाज निकाली और बोली, एक एहसान कर दोगे? जी जी, हाकम करे मेरे पर एहसान कोगा। मुईज़ बोला। अरे मुझे आइंदा काल ना करना, मेरी जिंदगी आगे मुश्किल है और अब इसे मजीद तंग ना करो। और काल किट गए लारेब की तरफ से। नसरीन बेगम सुबह होते ही जेल पहुंची। एक वही अकेली थी जो अपने बेटे का साथ देना चाहती थी। वो सलाखों के पीछे बंद था, जैसे किसी जंगली जानवर को कईयों का कौन पीने के बाद अपनी हिरासत में लिया जाता हो, जैसे अब इस जंगली का पेट बड़ा हो और वो मुद्दतों का आराम फरमाना चाहता हो। नसरीन तो उसकी हालत देखकर ही ठिठक गईं और रोते रोते अपने वकील को फोन मिलाने लगी। अनस को किसी भी वजूद के आसपास होने का को फर्क न था को भी ने। इसे भी अब मुद्दतों का आराम चाहिए था। वो इस चटा पर टांगें और बाजू एक किए आंखें बंद किए लेटा था और खौफ उसके चेहरे पर वाजे था। इस खौफ में भी बहुत सी लनतें और बहुत सी बद्दुआएं साथ थीं। आरियाना ने खलील के लिए नूर जहां की सहेली का हाथ मांगा हुआ था। नूर जहां की ख्वाहिश थी कि वो सिर्फ और सिर्फ शहरबानों को अपनी भाभी बनी, जो कि कम उम्र और खूबसूरत थी। खलील को नूर जहां की खातिर सब मंजूर था और इस रात बदकिस्मती आ खुशकिस्मती शहरबानों को घर से इजाजत ने मिली और वो खुद भी आना ने चाहती थी। वजह यही थी कि अब उसके अब्बा को शक होगा कि कहीं वो खलील के चक्रों में पहले सा ना हो। रिश्ता नूर जहां की जिंदगी में ही हो गया था, लेकिन बाकायदा रस्म बाकी थी। आरियाना रहीम और खलील के हमरा उनके घर पहुंची और बात शुरू की। नूर की बहुत ख्वाहिश थी कि वो खलील के लिए सिर्फ शहरबानों को ही चाने और सब ने इसकी बात पर गौर किया तो हनी को भी खामी नजर ने अपनी शहरबानों है ही खूबियों से बड़ी हुई। आज आरियाना खुशी और गमी के मिले जाले जज्बात रचा कर बोली। सब ने हामी भिड़ी और अगले दो हफ्तों के बाद के जुमे को निकाह रखा गया। शहरबानों ने खलील को किचन के दरवाजे से देखा तो खलील की नजर भी पड़ लाम गए। नजरें मिली तो लेकिन दिल ना मिले। शहरबानों को भले को मसला ने था, लेकिन खलील किया। खलील के दिल में भी यही सब था कि ने शहरबानों पढ़ ना सकी और वापस कामों में लग गए। वकील ने जब सारी मालूमात इकट्ठ की तो पहले बहुत पैसे मांगे और नसरीन ने को अतराज ने किया। फिर देखा तो एक एक थाने से एक एक रिपोर्ट मिलने लग गए। केस बहुत ने बल्कि बिलाशुबा बहुत ज्यादा संजीदा था, शायद ही इसको फांसी की सजा ना मिलती। वकील ने भी बस हाथ झाड़ने की कोशिश की, लेकिन पैसों के लिए मान गया। अब आगे की बात अदालती थी।
वक्त यूं गुजर रहा था जैसे साइकिल का पिया। वक्त तो गुजरता ही ऐसे है, हम ही बात बात पर कह देते हैं बहुत वक्त है, लेकिन वक्त तो है ही नहीं। लारेब ने आईने में अपना अक्स देखा तो अभी काछे जाहिर ने था, वो उसी तरह से थी। खूबसूरत गालों में डिम्पल पड़ते तो लगता जैसे इनमें ही सारी शर्म और हया सिमट गई है। आंखें जे अकुत्ती तो सारी मासूमियत अल्फा पर आ जाती। अपना जहन झटक कर उसने भारी दिल से दवा ली किया इस दवा से जिंदगी की खुशियां मिल सकती थी। बिल्कुल नेहा का अच्छे वक्त सुकून से गुजर गुजर जाता। तकलीफ का एहसास जैसे भी हो, तकलीफ तकलीफ ही होती है, इसमें कमी हो या शिद्दत, वो जान लेवा हो या जान देवा, वो तकलीफ ही रहती है। वो भी अपनी जवानी से भरपूर दिन बीमारी और तकलीफ में गुजार रही थी। बीबी जी अब की इस्तानी इग है, मुलाजमा ने दाखिल होकर कहा। ओके में आ रही हो, लारेब ने कहा और जल्दी जल्दी किताबें इक्केट की। मोबाइल वही छोड़कर वो सद्दी रोम में जहां मिस ताहिरा थीं। बे का आखिरी साल था और लारेब के इम्तिहान भी करीब थे। वो दिल से काछे बनना चाहती थे, लेकिन वो क्या चाहती थी को भी देखता था, बस इस से क्या चाहत थी सब वही देखते थे। वो पड़े में मसरूफ हो गए। लारेब बेटा तुम्हारी तबीयत ठीक है? मिस ताहिरा ने पूछा। बिलाशुबा वो एक नेक और अच्छी खातून थी। जी मिस मैं ठीक हूं, लारेब बोली और वापस किताब पर जाग गए। अच्छा तो तुम डॉक्टर महविश के पास गई थी, इन्होंने बताया मुझे। लारेब की आंखें दे अंदला और सर चकराया। इसके हाथ से पेन गिरा और दिमाग सुआन होने लगा। मिस ताहिरा ने परेशान होते हुए इसको नॉर्मल किया। लारेब कब तक चाय पाओगी? मुझे डॉक्टर ने बता दिया है और ये बात तुम जानती हो उनसे मेरे ताल्लुकात कितने पुराने हैं। जी मिस मैं जानती हूं, लारेब जरा सा राक राक कर बोली। लारेब बेटा अपने बाप को ही बता दो, मिस ताहिरा दोबारा इसका साथ देते हुए बोली। ने मिस प्लीज ने मैंने बताना चाहती, वजह ये ने कि मुझे मेरी जिंदगी से प्यार ने, वजह यह है मुझे हमदर्दी का प्यार ने चाहिए। अगर मुझे हमदर्दी का प्यार चाहिए होता तो मैं कब का सबको बता देती, लेकिन ने। लारेब खामोश हो गए और मिस ताहिरा ने काछे मशूरी देकर बाकी की पड़े कल पर डाल दी। लारेब भी कमरे की तरफ चल दी। लारेब ने कमरे में विदम रखे तो साकित सी रह गए। आंटी अब यहां? लारेब ने नसरीन के हाथ में अपना मोबाइल देखते हुए कहा। जी जी मैं यहां और तुम्हारे इस आशिक को भी जान गए हूं। नसरीन हर लफ्ज दाबा दाबा कर कह रही थी। वो चहीती मुलाजमा भी साथ ही खड़ी थी। लारेब की आंखें भिड़ आएं को भी लड़की अपने किरदार की पाकी के खिलाफ काछे निशान न चाहेगी, चाहे सच हो या झूठ। लारेब ने मोबाइल के लिए हाथ बढ़ाया तो नसरीन ने जमीन पर फेंक दिया। अब बस लारेब बीबी कुछ ने बोलोगी तुम? नसरीन बोली। आंटी जिंदगी में कभी अपने अपनी किरदार कशी की होती तो आज आपका बेटा यूं औरतों के किरदार को पामाल करने के जारम में कैद ना होता। अगर कभी दो लफ्ज खुद समझे ही होते अपने अनस को तो शायद आज आपको और आपके मुजरिम बेटे को ये दिन ना देखने पड़ते।
लारेब एक सेकेंड वहां ने राकी और नीचे लाइब्रेरी की तरफ सीढ़ियां आतरनी लगी। नसरीन वहां शिद्दत सी रह गईं। लारेब नाक करके दाखिल हुई तो हबीब खान ने इससे नजरें चाड़ा लें। बाबा जानी क्या अब भी? बाबा जानी मैं इसकी तरह ने हूं। लारेब खामोश हो जाओ, तुम्हारी माँ ने भी यही किया था मेरे साथ में, तो मोहब्बत में आकर उसको बयालाया था, तुमने भी वो किया जो इसने किया था। लेकिन को तुम्हें ब्याहने ने एगा मैं खुद सब करूंगा, बस अब जाओ यहां से को सफाने चाहिए। लारेब वहीं लड़खड़ा कर बैठ गए। इसकी समझ से सब बाहर था। आर्याना जहां दरबार से वापस आ रही थी जब उनकी नजर सीध में चलते हुए एक लड़की पर पड़ी जिसकी आंखें नूर जहां जैसी थी। गाड़ी रोको, आर्याना हाकम देने के अंदाज में बोली और गाड़ी राकवा कर रोड के सीधे फुटपाथ पर पहुंची और चलती हुई लड़की को आवाज दी, बात सा आना। वो लड़की राकी और मार कर देखने लगी। ने ये ने आर्याना ने शर्मिंदा होकर मुआफी मांगी। इस आंखों गुम के साए थे जो नूर जहां की आंखों में कभी ने थे। आर्याना वापस गाड़ी की तरफ चलने लगी तो इस लड़की ने कहा, अगर वो जिंदा होती नाबाजी तो आज आपको इसकी आंखें भी ऐसी ही लगती। और चल पड़ी। क्या मतलब था इस बात का? आर्याना बस नासमझी से गाड़ी में बैठ गए। वो लड़की अब दोबारा तो इसे मिलने ना लगी थी, लेकिन वो ईशा अलैहिस्सलाम दे गई थी कि नूर जहां को मौत मिली तो बेहतर मिली, वो तो मौत को भी तरसती थी। वो वक्त कभी किसी पे ना जब इज्जत से खेलने के बाद मौत ना मिले खिलौने को। रजू ने आमीन के साथ दुआ की थी। आर्याना की आंखें टप टप करने लगी थी। रजू, आर्याना ने पुकारा, परसों पेशी है ना इसकी? जी जी बेगम जहां परसों पेशी है, रजू ने जवाब दिया और बाकी का सफर खामोशी से गुजरा। लारेब को किसी ने सहारा ने दिया ना को दिलासा। क्या इसकी मां की गलती थी? क्यों मर्द की नजरें ने अलिफा कर दी जाती? क्यों मर्दों को इतना के आला माहौल दिया जाता है जबकि औरत को सात पर्दों में? औरत को सात पर्दों में रखने वाला है असली मर्द है, लेकिन एक इज्जत और एक प्यार की कमी सब बहा ले जाती है। वो खुद अलिफाटे कर कमरे की जानिब गए और रोते रोते कब उसकी आंखें बंद हुई खबर ना हुई। मुलाजमा ने नसरीन को सिनेमा में होने वाली मुलाकात की बात बता तो नसरीन भरम हो गई थी और कई दिनों से लारेब को नीचा दिखाने की कोशिश में थी। अपने नी नंबर से मैसेज बनी और लारेब के नंबर से सेंड किए। मौका देखते ही जब लारेब पढ़ने के लिए गए तो पीछे से हबीब को सार कहानी बनाकर साना डाली और उनके नजरों में लारेब गनर गए। नसरीन ने हबीब खान के खूब कान भिड़े और नतीजा यही निकला कि बस अब इसका सादगी से निकाह होगा और राखसत किया जाएगा। लारेब रात भर रोती और जागती रही थी, लेकिन इसने अपना मामला किसी पर ने बल्कि अल्लाह पर छोड़ दिया था। नसरीन बेगम ने मुलाजमा को आवाज दी और वो भागी भागी है। इस दिन जो दो रिश्ते वाली औरतें आई थी उनका को अता पत्ता है तो फौरन लाओ। और मुलाजमा भागी भागी दोबारा गए और एक कार्ड ले।
बी बी जी ये कार्ड वो इस दिन दे गई थी। मुलाजमा ने नसरीन की तरफ कार्ड करते हुए कहा। नसरीन ने पकड़ा और फौरन नंबर मिलाने लगी। माज का फोन मुसलसल बज रहा था। माज ने गाड़ी के म्यूजिक की आवाज कम की और फोन अल्फाटे अलिफ। जी माज बात कर रहा हूं। क्या वाकई आंटी, लेकिन ये कैसे हुआ? चलिए अब आप उम्मी को बता दें प्लीज जल्दी से। माज बहुत खुशी से बोला और फिर फोन काट दिया और म्यूजिक फिर से तेज कर दिया। सानू आका पिल चीन ना आवे सजना तेरे बना। हाय माज बोला और गाने के साथ साथ गाना गांगिनाने लगा। माज की उम्मी भी खुश थी, आखिर इकलौता बेटा और वो भी इतना अच्छा रिश्ता जो था। कम उम्र, प्यारी और पढ़ी लिखी है लड़की, हर तरह के तौर तरीके जानती है। रिश्ते वाली औरतों ने वही गान गाए जो माज ने कहे और माज की उम्मी खुश। नसरीन ने घर में भी रात को जाए का इंतजाम कर लिया था। वो मेहमानों के आने से पहले लारेब के कमरे में गए तो लारेब लेटी हुई थी, अंधेरा ही अंधेरा था। ओ बी बी मातम बंद करो ये और अल्फाटेओ जल्दी। लारेब ने बाजू आंखों से हटाया और अल्फाटे कर बैठी। बीबी लारेब अल्फाटेओ और तैयार हो, रिश्ता आ रहा है तुम्हारा, जैसा भी हो जो भी हो तुम्हें को अतराज न होना चाहिए, समझी? वो बोलकर पलटी तो लारेब बोली, अरे आंटी अब तो मेरी आशिका होना, मैं कैसे आपकी बात टालो। नसरीन पलटी, तुम तुम कैसे? वो इतना ही बोली थी कि लारेब दोबारा बोली, जो आपके वफादार वो हमसे भी बेवफा ने करते, और अल्फाटे कर बाथरूम में चली गए। संक में मुनगरी बहते पानी के साथ आंसू बहाकर दिल हल्का करती रही। कल किसी हाल में भी इसकी जमानत ना हो बल्कि सजा हो। पहली पेशी में ही खलील फोन पर बोला था। जी जी खलील साहिब, इस पर बहुत से केस हैं, इसकी जमानत नामुमकिन है जबकि सजा मुमकिन। वकील बोला। हिममम चुल्लू ठीक है, फिर कल सुबह ग्यारह बजे मिलते हैं। खलील ने कहकर फोन रख दिया। आर्याना नमाज से फारिग होकर छत पर ए तो उसकी नजर रहीम पर पड़ी। नूर जहां ने एक ई चौकी जमीन पर तके कर बैठने वाली लोहे या लकड़ी की सीट को कहा जाता है, खुद बना थी। रंग बरंगे धागों सी सज्जी हुई थी और उसने कभी इस पर किसी को बैठने नहीं दिया था। वो ढीली इतनी थी कि को भी बैठता तो नर जाती। रहीम इस चौकी पर नजरें जमाई थे। आर्याना की आंखें भिड़ थी। किस कदर अजियतनाक मरहला होता है ये जब को आसमान पर चमके और आपको नजर न आए, जब आप उसकी शक्ल किसी सूरत में देख सकते, जब उसकी आवाज को कान तरस जाते हो, जब उसकी चीजों को मील लग जाए लेकिन आँच न आए। आँच भी तो सामने के वजूद पर। दिल रोता है, दिल को जैसे को माटी में दबोचता है। आर्याना दोबारा नूर जहां के कमरे में एक वो अक्सर उसके कमरे में ही होती थी, लेकिन नमाज अब वो नूर के कमरे में पढ़ती थी। इसकी चीजें रोज साफ करवाती।
रोज खुद उसके कपड़े देखती और धुलवाने वाले धुलवाती और इस्त्री करवाती थी। वो फूट फूट कर रो रही थी। दिल को किसी हाल में सुकून ने था, औलाद की कमी को पूरा करने वाली बहन थी। कभी शकवा ने किया था रब से कि औलाद क्यों ने है, और अब से भी चली गए तो भी आंसू में अपना शकवा बहा दिया, लेकिन इस रब के सामने शकवा करने की हिम्मत ना की। बस ज़बान पर था तो यही जो तेरी रजा वही मेरी रजा। लारेब ने भी अपने आप को कमजोर ने पड़ने दिया था। तैयार हुई हिलासा और काला सूट पहना वो काछे कहना चाहती थी शायद, लेकिन ने कह पाती ना कह सकती थी तो काले जूड़े का इंतखाब किया। हबीब साहिब माज के साथ बैठे थे और नसरीन इसकी उम्मी के साथ। चाय के साथ मुख्तलफ लुज़ूमत थे और लुत्फ अलिफाटेनी वाले भी थे। नसरीन और हबीब ने अनस का काछे ने बताया था। लारेब अंदर दाखिल हुई और सलाम ली। माज ने एक नज़र देखा, मुस्कुराया और फिर ना देखा। इसका दर्द समझ सका था वो, इसकी आंखें पढ़ सका था वो, ने इसे को ने जान सका था, कभी भी ना को जान सकेगा। लारेब माज को देखकर हैरान रह गई थी। वो इसकी उम्मी से मिली और पास बैठ गए। बेहमें तो आपकी बेटी बहुत अच्छी लगी और हम उसका इंतखाब भी कर चाके हैं, अब आप लोग बताएं। माज की उम्मी ने लारेब को प्यार करते हुए कहा। लारेब तो माज के सकते में गाम थी, इसने जो कभी ने सोचा था वो क्यों हो रहा था उसके साथ। इसने तो अपनी जिंदगी कब की खत्म कर दी थी, क्यों अब दोबारा जिंदगी सामने आ रही थी। लारेब सोच कर रह गए। हबीब खान और नसरीन ने आंखों ही आंखों में हाँ का इशारा दिया और नसरीन बोली, आपका बेटा भी हमें पसंद है, तो बस फिर ठीक है, मैं अंगूठी पहना देती हूं। और अपने बैग से अंगूठी निकाल कर लारेब की उंगली में डाल दी। लारेब बस देखती रह गए। माज को भी हबीब खान ने कांधे पर प्यार दिया और मुंह मीठा नसरीन ने करवाया। माज की उम्मी निहायत सादा औरत थी। वो ज्यादा अल्फाल जेनोहे में पढ़ना ही ने चाहती थी, ना उनका को लंबा खानदान था। शौहर के इंतकाल के बाद वो अकेली ही रहती और न किसी से बोलचाल थी। खानदान वाले समझते ही गलत थे। तो बस अब चट मंगनी तो हो गई थी, पिट बया होना था। इस मुलाजमा को नसरीन ने फौरन फारिग कर दिया था और वो बेचारी शुक्र करती निकल गए। वो खुद जासूसी करते करते थक चाकी थी। क्या वो मेरा हो चाका है? हाँ, मैं अब तुम्हारा और तुम मेरी, लेकिन मेरी जिंदगी तो इरेन ही जिंदगी तो अब शुरू हुई है, लेकिन मेरी जिंदगी इख्तिताम को है। ऐसे मत सोचो मैं होना तुम्हारे पास तुम्हारे साथ। अरे अब का अच्छे मत बोलना बस। माज और लारेब के दिलों की धड़कनें तक मलती थीं, लेकिन वक्त ने लारेब के पास शायद इतना वक्त ने था कि वो जिंदगी कैसे गुजरेगी सोचती। वो बस जीना चाहती थी, लेकिन मुश्किल था। माज ने बिस्तर पर लेटते हुए पुकारा, जान माज। लारेब ने आंखें मूंद लें और बोली, हाकम हो गए ना मेरी। माज ने दूसरी तरफ रुख किया।
लारेब ने भी दूसरी तरफ रुख किया और बोली, जीत गए तुम्हारी पहली नजर की पहली माबुद। लारेब और माज के दिल अप्स में गुफ्तगू कर रहे थे, जवाब और सवाल खुद से ही थे, बस तसव्वुर था एक दूसरे का अपने करीब। अदालती कमरे में सब मौजूद थे, आर्याना जहां के अलावा और हबीब खान के अलावा सब थे। कई वो थे जिनका को वास्ता ना था और कई वो थे जिनका माजुर्म था अनस। केस चल रहा था, हर बंदे से तफसील ली गए और फैसला का वक्त आ गया। नसरीन के जिस्म का खून तक खुश्क हो चुका था। तमाम सबूत अनस को माजुर्म साबित कर रहे थे और हमारे कानून के मुताबिक इसको सजा साना दी गए। को काछे न कर पाया, बस सात दफा फांसी की सजा और पेन टूट गया। नसरीन बेगम ने हाथ जोड़े और मुआफी के लिए ने बल्कि एक दफा अपने बेटे को गिले लगाने के लिए। वहां हर आंख नम थी। नसरीन बेगम घर रोती रोती पहुंची तो हबीब खान ने नजरें पैर ली। लारेब पास ही सोफे पर बैठी थी। किरदार की बात आइंदा अपना ही करिएगा नसरीन आंटी, अगर आपके बेटे ने गुनाह किया है तो इसको सजा भी मिली है, लेकिन मत भूलिएगा अपने भी कत्ल के बराबर जारम किए हैं। लारेब कहकर राकी ने और कमरे को भाग गए। नसरीन की आंखों के सामने अपने सारे गुनाह आने को थे, लेकिन वो चकरा गई और गनर गए। हबीब खान फौरन आगे भिड़े और थोड़ी देर डाकड़ को बालवा लिया गया। लारेब सीढ़ियों पर जाकर राख गई थी और ये मंजर देखकर जैसे इसके सीने की आग भड़क अल्फाटे थी। साहिब जी साहिब जी, मैं आपको कब से फोन कर रही थी, वो छोटी बेगम सीढ़ियों से गनर गई है और फोन काट दिया था। लारेब इस वक्त का अच्छे ने समझती थी, लेकिन आगे जाकर उसको इस मुलाजमा ने बताया था कि जब उसकी मां मौत की लड़ा लड़ रही थी तब कोने था कोने था एक वही मुलाजमा थी जो लारेब की हमदर्द थी और नसरीन को कैसे बर्दाश्त होता। कितना विन बहा था मेरी मां का, अब तुम्हारी औलाद को तड़प तड़प कर मौत इगी, तुम्हें मौत ने इगी, तुम बस तड़पोगी। किसी को मौत के कुनवे में डालने से पहले तो ना सोचा था बीबी नसरीन ताम ने, अब देख खुदा किया करता है। लारेब एक एक लफ्ज दाबा दाबा कर कह रही थी और मुंह पेड़ कर बाकी की सीढ़ियां चढ़ने लगी। एक हफ्ते बाद आर्याना जहां का घर खुशियों में डूब गया था, लेकिन एक गम भी था। अलैहिस्सलाम अब कभी खत्म होने वाला ने था, लेकिन इसकी कमी शायद पूरी हो जाती। खलील की दालहन आचाकी थी, लेकिन खलील को किसी और की ही फिक्र थी। आर्याना जहां ने नूर की ख्वाहिश दिल से पूरी की थी। ज्यादा शोर ने बल्कि सादगी से ब्याही गई थी शहरबानो। लारेब ने भी तीन बार कबूल है कह दिया था और वो मास के साथ थी। इसको शिद्दत से तड़प थी कि वो मास को अपनी बीमारी का बता दे, लेकिन वो कैसे बता सकती थी। लारेब तो मास की जान थी और हां अब लारेब का भी दिल था मास। नसरीन अनस के गम में मुब्तला थी। वो इस शहर में किए रह सकती थी जहां बेटा गानों की सजा पाले।
बातीन बनाकर माज को टाल दिया और उसके घर वालों को भी। राख्ती के वक्त उसकी आंखों में एक आंसू ना था। जब जिंदगी ही आंसू का दरिया हो तो क्या जरूरत होती है आंखों से आंसू निकाल कर दुखाने की। राख्ती हुई तो शहरबानो खलील की सल्तनत पर राज करने को तैयार थी और यही हाल लारेब का था। लारेब को कमरे में पहुंचाया गया। माज कमरे में दाखिल हुआ तो इसका मोबाइल बजा। मैसेज था, लारेब हबीब खान, जो कि अब लारेब माज है, वो अपने सौतेले भाई के गानों की भींग चर्चा की है। अब कैसे और कितनी बार ये ना मुझे पत्ता ना वो बताएगी। शादी मुबारक। लारेब खामोश बैठी अपने अरूसी जूड़े को देख रही थी जो इसकी मां का था। और फिर वो थक गए क्योंकि माज इस मैसेज के बाद सब भूल गया था और सोफे पर बैठा लारेब को गुस्से की निगाहों से देख रहा था। लारेब अलिफाटे और उसके हाथ आकर बोली, माज मुझे चेंज करना है, कपड़े बता दो। माज ने अलमारी की तरफ इशारा कर दिया। वो उसी तरह इसको देख रहा था। लारेब गे बढ़ा रही थी। वो वॉशरूम में कपड़े लेकर चली गए। सादा लान का सूट कच्चे पीले रंग का पहना था। वो बाहर ए तो माज वही बैठा था। माज किया हुआ है, लारेब बोली। तुमने धोखा दिया है, माज चंद देर की खामोशी के बाद बोला। जी कौन सा लर्जिश भिड़ी आवाज निकली। लारेब जाकर सो जाओ माज है और मत आजमाओ, माज बेवड़ आवाज में बोला। लारेब रोती रोती बेड के कोने पर लेट गए। माज ने पॉकेट से डिब्बी निकाली और उसकी साइड टेबल पर रख दी। इसके पास सारी डिटेल थी इस मैसेज की, लेकिन अब वो नंबर बंद था। कौन है ये खलील? है कौन में कैसे पत्ता करो कि सच है क्या झूठ? मुईज़ खुद से बोल रहा था। लारेब सुआन चुकी थी। इसको नींद कहाँ थी? वो जेर लब खलील नाम बरबरा। ये कहीं साना साना लग रहा है, इसके जहन में आया, लेकिन इस वक्त इसको काछे समझने आ रही थी। अपने साथ लाएगी बैग में से इसे मेडिसिन लेनी थी, लेकिन मुमकिन ने लग रहा था। माज वॉशरूम से निकल आया था। लारेब ने फौरन दरवाजे की आवाज पर आंखें बंद कर ली। माज की आंखें सारुख हो रही थी। लारेब को खौफ तारी हो रहा था। वो बगैर देखे ही जानती थी माज को गलत फहमी हुई है। शहर बानो के साथ खलील ने जिंदगी का साहना सफर शुरू कर लिया था, लेकिन किसी की दो दिन की जिंदगी की खुशियां चेन कर कैसे को खुश हयाती पा सकता है। एक दिन की खुशी बस लो चुल्लू दो दिन की बस। जिंदगी में अगली लम्हे का अंदाजा ने तो किया करना ऐसी खुशियों का। लो चुल्लू दिल की तस्कीन के लिए ही सब, मगर खुदा खूफी का कौन डर केगा। आर्याना जहां ने शाकराने के नफल अदा किए और रहीम ने भी सुकून की नींद ली। अगले एक माह बाद बूंद बूंद गिरते बारिश के कतरे भौजल वजूद को गीला कर रहे थे। माज हाँ वो माज था। माबुद से हारा हुआ सबका अच्छे पाकर हार गया।
एक गलत फहमी थी बस और काछे ने। एक बार काश वो सच सुन लेता जिंदगी कितनी बदल गई थी। अनजान था वो जिंदगी से या जिंदगी इससे। वो अब सब भूल गया था। जीना भूल गया तो जिंदगी ने मुंह फेर लिया। इंसान कितना अजीब होता है ना। लम्हा लम्हा बदलता है, इसका दिल बाहरी वजूद बदल देता है, लेकिन वो उसी तरह सबके सामने आता है जैसे वो लोग चाहें। लोग क्या कहते हैं और क्या करते हैं ये हमारी जिंदगी को तंग कर देती है। हमारी जिंदगियां और किस्मत बहुत हुसैन होती है अगर हम नाशक्री ना करें और राजी रहना शुरू हो जाएं। ये बात यहां किसी ताल्लुक से नहीं, लेकिन काश हम इंसानों से बदला लेना अल्लाह के हवाले कर दें तो ज्यादा बेहतर है। लारेब लम्हा लम्हा कमजोर होती चली जा रही थी। अस्पताल के बेड पर कैंसर से लड़ती हुई वो लारेब कब से मर चुकी थी, अब तो बस वो कोशिशों पर थी। माज अस्पताल के पार्क से सीधा घर चला गया और कपड़े बदले कमरे में इसे सब याद आ रहा था। लारेब का बेड के एक कोने पर लेटना और अल्फाल्टा रुख किए सोना। लारेब के कपड़े जो पूरे दो हफ्ते से किसी ने इस्तेमाल नहीं किए थे। वो आदास आंखें जो हर बार माज की आमद पर पुर उम्मीद होती थी, लेकिन अब काछे ने था। माज ऑफिस से घर वापस आया तो अपनी उम्मी से मिलने के बाद वो अपने कमरे में आया तो लारेब बेहोश जमीन पर पड़ी थी। माज की मोहब्बत की आजमाइश तो होनी थी, लेकिन ऐसे। आतिन जालिम, आतिन माशक्ल। माज इसको अफरा तफरी में अस्पताल लेकर पहुंचा था जब लारेब में हिम्मत खत्म हो गई थी। कैंसर जिस्म के जरी जरी में फैल चुका था। माज को इस सारे मामले का पता चला तो वो इस कदर मायूस हो चुका था कि काछे ने था उसके पास। सबको अब खबर थी कि लारेब को कैंसर है। हबीब खान को जैसे मालूम पड़ा तो वो पहुंच गई थे। नसरीन अपने दिमाग की समझ बेवजह अब कमाही इस्तेमाल कर पाती थी। हबीब खान उनके साथ ही बाहर रहते थी, लेकिन लारेब का सुआन कर पहुंच गई थे। माज और लारेब में सलाम दुआ से ज्यादा को बात ना होती थी। माज उसके इंतजार में था तो लारेब माज के। मगर दिलों की ज़बान की समझ भी आजमाइश मोहब्बत के बाद इल्म में आती है। लारेब आंखें खोले अस्पताल के बेड पर लेटी थी। मुइस की उम्मी सूरत पड़ रही थी। दरवाजा किल खोकर के आला लारेब की नजरें छत पर टिक्की रही। हबीब खान दाखिल हुए। लारेब बेटी, मैं तुम्हारे लिए जूस लाया हूं, बेटी थोड़ा सा पी लो। वो इसको शापर से निकाल कर दे रहे थे, लेकिन लारेब को अब चांसी हो रही थी। बाबा जानी प्लीज बस करें, मैं थक गई हूं ये हमदर्दियां देख देख कर।
मैं बीस साल आपके घर में रही, अपनी सारी बीमारियों का अकेले ही सामना किया, तब कहाँ थे आप? क्या आपका बाप वाला दिल धड़काने था? क्या आपके वजूद कर कपकपी महसूस न हुई थी? आपको जरा महसूस न हुआ आपका खून पिघल रहा है। अब मेरे सामने आप मेरे जनाजे पर आइएगा। मैं आंखें की आली रखूंगी, आप आओगे मेरी आंखें बंद होगी, वरना वो नजारा करती हुई कब्र में दफन होगी। हबीब खान ने आंखों पर नमी महसूस की, लेकिन लारैब की आंखें खाशक थी। हबीब खान बोले, अल्लाह की अमान में तुम्हें काछे ने होगा, अल्लाह की अमान में। और बाहर की जानिब माड़ी माज खड़ा सब देख सुआन रहा था। वो उसके कांधे पर हाथ रखकर निकल गई। माज अंदर आया तो माज की उम्मी बोली, नमाज का आवक्त है बेटा, मैं नमाज वाली जगह पे हूं। वो बाहर चली गए। लर्ब ने नजरें दोबारा छत पर रख ली। लारेब माज ने पुकारा। लारेब ने इसकी तरफ देखा और बोली, हाकम। माज देखता रह गया। माज पास आया। लारेब माफ कर दो माज है, सब मालूम हो गया है। वो हरकत तुम्हारे भाई की वजह से। बस माज चाप मेरे हुए को याद न करें ना मेरा भाई कहीं प्लेस और हमदर्दी ने माबूद करें। और दोबारा नजरें छत पर टका ली। माज आगे आता है, इसका हाथ पकड़ता है और कहता है, इजाजत दो। किस चीज की? वो उसी तरह छत पर नजरें टकाए बोलती है। मोहब्बत की। माज बोलता है, मोहब्बत की इजाजत चाहिए। वो हैरानी से पूछती है, मोहब्बत की ने चाहिए, तुम्हारी चाहिए। वो इसके माथे के बाल हटाकर बोलता है, अरे मोहब्बत करो, छूना ना मुझे। लारैब बोलती है, क्यों? मुईज मध्यम सा बोलता है, मैं लम सहने पाओगी, शायद जल्दी मर जाओ। मर ना पाओगी, छूना ना। लारैब आंखों को अदा देकर कहती है, लो ने छूता हाथ थामे रखोगा। माज हाथ और मजबूती से थाम लेता है। अरिया रे बस माज बस। कब्र में को अपना साथ ने देता सवाई उन जातों उन पाक जातों के जो वाकई मोहब्बत करते हैं। लारैब दरूद पाक पढ़कर माज पढ़ फोक कर बोलती है, तो क्या मैं उनसे राबता करो, तुम्हें मेरे से ना छीने। माज बोलता है। लारेब चाप रहती है। फिर माज उसके माथे पर लब मुसल्लत करता है और बाहर चला जाता है। लारेब रोने लग जाती है। आर्याना जहां को जैसे खलील की हरकत की खबर मिलती है, वो माज से राबता करती है और साथी बात बताती है, मुआफ़ी के साथ वदा करती है, आइंदा दोनों के दरमियान को आँच नहीं आएगी। खलील के मुंह पर रख कर थप्पड़ मारती है और कहती है, खलील अगर तेरी बीवी हो इसकी जगह तो क्या बर्दाश्त कर पाएगा? तो मैं ना तो जा जाकर बर्दाश्त ला फिर दुनिया में लोगों की खुशियां नोचना। लेकिन इस बात को बहुत वक्त गुजर गया था। माज लारैब की चाप तोड़ना चाहता था, लेकिन वो इतनी साबिर थी कि को गला शकवा नहीं था। वक्त गुजरता गया और चाप ने और शिद्दत इख्तियार कर ली। माज बस अब्बा अदुक की जिंदगी चाहता था, लेकिन ऐसा शायद ही मुमकिन था।
लेकिन पहली मोहब्बत, पहला लम्स, पहला प्यार भूला तो ने जाता ना ही को अदल बदल होती है। लारेब का मुसलसल इलाज चल रहा था। माज ने दिन को दिन और रात को भी दिन बनाया था, लेकिन मोहब्बत की आजमाइश में आज तक को एक सौ में से पचास लोग ही कामयाब पाए हैं, तो माज कुन में था। कल की फ्लाइट है मेरी उम्मी, लारेब को अकेला ना छोड़िएगा, मेरी जिंदगी है वो और मैं आपकी, मैं जानता हूँ। माज मुस्करा कर माँ के माथे पर बोसा देते हुए बोला। वो रात की गहरी नींद में होती है। वो कमरे में आता है, इसके चेहरे पर बकेड़ी बाल देखता है, साइड पर करता है। दवाइयों की एक अजीब सी खुशबू उसके पास से महसूस होती है। अब वो जानता था बिल्कुल ठीक ने तो काछे वक्त तो वो इसकी कुर्बत में गुजार सकता था। वो वही गुजारना चाहता था, इसे दोबारा दुल्हन बनाकर अपने कमरे में लेकर जाना चाहता था, गेवगेनेट अलिफाटेना चाहता था और अपना प्यार निछावर करना चाहता था। वो सब का अच्छे देना चाहता था जो इसने सोचा था। वो निहायत प्यार से जियाका और माथे पर दोबारा लब मुसल्लत किए, गालों को चूमा और पीछे हो गया। छूना ना मुझे, मर जाओ अमर ना पाओ। माँ जेर लब बरबुरा। क्यों ना चेवा, तुम है कौन सा तुम है हीरा लगा हुआ है, मैं चूमोगा तो मर जाओगा, मेरी जिंदगी हो तुम और मेरा सुकून, तुम अनमोल तोहफा हो, तुम अनमोल हो, बस जान माज हो तुम। वो दोबारा इसका हाथ पकड़ता है और चूमता है। लारेब के बाल देखता है, गर्दन तक रह जाके होते हैं, कमर तक आते बाल अब गर्दन तक। चेहरे पर वही सुकून था, लेकिन जब वो आंखें देखता तो इसे खबर हो जाती कि प्यार की आदि ने है, प्यार की तरसी हुई है। वो नजरें चाड़ा लेता है और बाहर चला जाता है। मां का प्यार और दुआएं लेता है। आर्याना जहां ने एक आवाज अलिफाटे थी तो बहुत लोगों को इंसाफ मिला था। इंसाफ में को रहम दिल्ली की पॉलिसी में होती, बस इंसाफ इंसाफ होता है। आर्याना जहां ने नूर जहां का एक और ख्वाब पूरा किया और एक एजेंसी खोली जहां तमाम गरीब लोग अपनी औलाद को अच्छी तालीम और तरबियत दे सकते थे, बिल्कुल मुफ्त। आर्याना का वही तौर तरीका था, दरबार में जाना और हाजिरी देना, दुआ मांगना। लेकिन अब दुआ बदल गई थी। दुआ है कि हर बहन खुश रहे, सुकून में रहे। माज की फ्लाइट का टाइम हो गया था। वो तीन दिन के लिए सऊदिया जा रहा था, मक्का मुकर्रमा में अपनी जिंदगी के लिए दुआ करने। बीवी थी वो, उसकी जायज माबुत जायज रिश्ता बन मांगे भी मिल जाया करता है। लारेब दूर चलेगी हो माज है मांगने। माज कहीं भी जाओगा बचाने की कोशिश करूंगा। लारेब को फायदा ने। माज क्यों मैं और तुम खुशी से सारी जिंदगी गुजार देंगी। लारेब क्या मतलब गुजार देंगे, जिएगे ने ना। माज अब जी कैसे सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं बस। लारेब को फायदा ने जाने दो, माज है ने रहा माज है अब यहां।
माज चाप कर जाओ, दो दिन मिल जाएं भुत हैं। बस ख्वाब पूरे करना चाहता हूं का अच्छे ख्वाब। लारैब तुम्हारे कांधे सर और बातें रवां रहेंगी और मेरी जान निकल जाएगी। मास की आंख एकदम के आलती है। वो एयरपोर्ट पर बैठा ऊँग रहा होता है। अनाउंसमेंट उसी की फ्लाइट की को रही होती है। वो पहली अल्फाटेता है और एहराम बांधने की तैयारी करता है। एयरपोर्ट पर ही वो नियत कर लेता है और सफ़ेद पाक एहराम में माज अपने रब के हुजूर होने को था। लारैब के लिए लारैब की नज़रें उसी को ढूंढ रही होती है। मास की उम्मी मुसलसल इसको बहलाने की कोशिश में लगी रहती है। लारैब को अस्पताल के पार्क में लेकर आती है तो लारैब मासूम बच्चों को देखकर मुस्करा देती है। गुड़िया लारैब ज़ेरे लब बोलती है, मेरी लारैब और मास को भी अल्लाह ताला इतनी प्यारी बेटी देगा। मास की उम्मी लारैब की नज़रें देखकर बोलती है, उम्मी मुझे ये बच्ची पकड़ा दें, इसकी उम्मी को कहीं। मोम सी वो प्लास्टिक की गाड़ा अपने खेल में मसरूफ थी। लारैब को तो बच्चे वैसे ही बहुत पसंद थे। अच्छा बेटा, वो अल्फाटे कर उसकी माँ के पास जाती है और उसकी माँ खुद अपनी बेटी को लारैब के पास लेकर आती है। लारैब मुस्करा कर इसे पकड़ती है। वो बच्ची साल सवा साल की थी। लारैब इसे चूमती है और फिर खेलने में मगन हो जाती है। थोड़ी देर ही गुजरती है कि इसकी माँ को घर जाने का ख्याल आ जाता है और वो अपनी बच्ची पकड़े घर की राह लेती है। लारैब की निभी वल चौगायमा जाती है और नर्स इसे कमरे तक छोड़ कर जाती है। दूसरा दिन था। लारैब इसे ढूंढ रही थी मगर पूछने रही थे। माज ने डॉक्टर से मुसलसल राब्ता रखा हुआ था। दुआएं भी शिद्दत की थी। अब बस बाकी मोहलत अल्लाह की मर्जी थी। राकुन यमानी को छूकर हिजर अस्वद को चूम कर दुआ मांगी तो मोहलत की। जिंदगी क्यों ने मांगी? दिल से सवाल आया। मांग लेता तो जी ना पाती, मैं इतना जालिम ने कर सकता इस पर के रोज मरते हुए इसे देखता। जवाब भी खुदी से दिया गया। चिल्लू माहलत में ज्यादा मजा ही है, दिल ने कहा। मगर रू पड़ा। माज की आंखें भीग गए, चेहरे पर आंसू की एक लहर थी। तो क्या वाकई वो मर रही थी? वो मर जाएगी। मैं इसके साथ को इसकी आवाज को तरसोगा। माज ने सर जे आकाया और खाना कबा के गालाफ के साथ अपना चेहरा लगाया और दुआ मांगी। रात को इसकी वापसी की भी फ्लाइट थी तो इसे अब एयरपोर्ट के लिए निकलना था। इसने एक बोतल आब जमजम की भिड़ी और होटल की तरफ चल दिया। इसको यकीन था कि अब वो काछे बेहतर हो जाएगी और उसको अपनी गलती ठीक करने का मौका मिल जाएगा। अल्लाह पर यकीन हो तो आपको पूरी दुनिया भी मिल जाती है, तो ये तो फिर माहलत है। इजागा बेटा वो जिसका तुम्हें इंतजार। माज की उम्मी लारैब के बाल बना रही थी जो बहुत छोटे और कम रह गई थे। लारैब की नज़र बार बार दरवाजे पर जा रही थी। आज डॉक्टर ने लारैब को घर ले जाना कह दिया था। उनके नज़दीक अब सब अल्लाह की हवाले था। दवाइयां तो एक सरसरी मादा है और उन पर जिंदा रहना भी एक बहाना है, बाकी तो अल्लाह के करम है।
सुबह फजर का वक्त था। लारेब अपने और माज के कमरे में थी। वो आंखें बंद किए लेटी हुई थी। साथ मैन मुलाजमा थी जो उसके पैरों की मालिश कर रही थी। बी बी जी अब मैं चलती हूँ साहिब हैं। वो अभी फजर की नमाज पढ़कर लेटी थी, वो बैठकर पढ़ती थी। मुलाजमा वैसे ही इसके साथ रहती थी। माज की उम्मी को भी इसने आराम का कहकर कमरे में भेज दिया था। लारेब ने बंद आंखें मुलाजमा की बात पढ़ खोली। माज सफेद शलवार कमीज में था और लारेब ने भी सफेद पहन रखा था, सादा लंबा फिराक। जी जान माज। माज इसके करीब आकर बोला था, कहाँ थे आप इतने दिनों से और ये आपके बाल कहाँ गी? लारेब ने मध्यम मध्यम कहा, बस का अच्छे काम था और ये बाल भी बस वैसे ही, और हंस दिया। लारेब ने इसके सर से बारीक नेट की टापी आतार और हाथ फेरा। हिममम में भी गंजी हो जाऊंगी लिकैब शायद अब जैसी प्यारी ना लगो। लारेब बोली तो माज ने गुस्से से देखा, फिर अल्फाटे और वो डिब्बी लाया जो इसने मुनहदके के तौर पर दी थी लारेब को, लेकिन इसने खोली भी नहीं थी। ये चाहिए? माज ने पूछा। हाँ देना, लारेब ने कहा। अल्फाटेओ फिर दुल्हन बनू। माज इसका हाथ पकड़ कर इसे खड़ा करते हुए बोला। मिलरीब हैरान हुई, अरे क्यों इतनी हिम्मत ने मेरे में पल्जमाज। लारेब दोबारा बैठने लगी तो माज इसे जबरदस्ती ड्रेसिंग रूम में ले गया। लाहनिगा पहनकर आओ, माज ने कहकर दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। लारेब मुस्कुरा और आंखों में नमी सिमटे। कल सुबह डॉक्टर ने कहा था ज्यादा से ज्यादा एक रात है आपके पास, और ये बात डॉक्टर ने माज की उम्मी से कही थी, इसीलिए तो इसको घर ले थे। इसने लाहनिगा पहना तो इसका दिल घबराने लगा। वो दरवाजा नाक करने लगी तो माज ने फौरन दरवाजा खोल दिया। इसने सिर्फ लाहनिगा पहना था और लाल गुलाबी गाल, लाल गुलाबी होंठ के आले बाल, इसके डिम्पल। माज ने इसे बाहों में अल्फाटे लिया। इसकी पलकें शर्म से जियाग गए। माज मुस्कराया, आज सिर्फ बातें करेंगे हम जान माज, भत ख्वाब सजाने हैं हमी और तुम्हें काछे ने होगा, यही सोचो बस। इसने लारेब को प्यार से बेड पर बिठाया। लारेब अब गिवगिनिट निकाल कर बैठो जल्दी से, मैं फिर मुनगे दो गाना। लारेब इसकी बात पर हंस दी और गिवगिनिट निकाल कर बैठ गए। माज कमरे से बाहर आया और दोबारा अंदर गया। एक ड्रामा चल रहा हो जैसे। वो अंदर आया और उसके पास बैठा। गिवगिनिट अलिफाटे आलिफ जान माज लारेब के माथे पर लब मुसल्लत करते हुए बोला। लारेब जरा सा कसकमा।
इसने लारेब को डिब्बी से अल्लाह वालिल्लाह डायमंड लाकेट निकाल कर गिले में पहना दिया। लारेब ने प्यार से माज के हाथ पकड़े और बोली, हम साथ रहेंगे माज, ना अब किसी के होगे ना में, बस हम दोनों एक दूसरे के लिए हैं और ता क़यामत रहेंगे, फिर जन्नत में एक घर बनाएंगे। लारेब की मासूमाना बातों पर माज ने साथ बैठकर उसको अपने सीने से लगा लिया। काफी देर खामोशी में गुजरी, एक दूसरे का लम्स काफी देर महसूस किया गया। लारेब माज ने पुकारा, लारेब दोबारा पुकारा, लारेब सो गई हो किया। इसने अब कि इसको सीधा करके कहा तो लारेब बिल्कुल बेहरकत थी, आंखें के आली थीं, लेकिन सांसें मध्यम थीं। लारेब, लारेब, माज ने जोर जोर से पुकारना शुरू किया और दिल जैसे किट गया हो। वो जल्दी से इसको अस्पताल ले जाने को निकला, लेकिन वो तो मर चुकी थी ना। सांसें चेक की तो मध्यम मध्यम सी थी। दुल्हन बनी थी वो आज तो। आज तो मोहब्बत की आजमाइश हुई थी। सच्चे आशिकों के दिल कटे थे। लारेब का अरूसी जोड़ा एक शापर में डालकर नर्स ने माज को पकड़ावा। लारेब चली गई थी सबसे दूर, हर महफिल से दूर। माज के कानों में वही बातें आ रही थी। हम साथ रहेंगे माज, ना अब किसी के होगे ना में, बस हम दोनों एक दूसरे के लिए हैं और ता क़यामत रहेंगे, फिर जन्नत में एक घर बनाएंगे। घर जन्नत साथ हमेशा। वो बताना चाह रही थी, वो कहना चाह रही थी कि मुझे अपनी बाहों में ले लो। इस कदर वो खुशकिस्मत थी कि जान भी गए तो शौहर की कुर्बत में। लारेब की आंखें थोड़ी सी खोली थी। माज लारेब को घर लाया। इसका ताबूत जमीन पर रखा गया। सब आसपास जमा थे। आर्याना जहां भी थी। माज की न आंखों से आंसू निकल थे न ज़बान से को लफ्ज। हबीब खान और नसरीन पहुंच गई। शाम का वक्त था। हबीब खान ने करीब आकर इसका माथा चूमा। आर्याना को वो वक्त याद आया जब नूर का माथा रहीम ने चूमा था और आंखों पर हाथ फेरा तो वो बंद हो गईं। हबीब खान फूट फूट कर रो पड़े। नसरीन छोटे छोटे कदम अल्फाटेती इसके ताबूत पर पहुंची और चीख अल्फाटे, लारेब मुझे मुआफ तो करके जाओ, मुझे यूं अजाब में मत छोड़ कर जाओ। लारेब मुआफ कर दो। इंसान कितना अजीब है, मर जाए तब भी सुकून ने, जिंदा रहे तब भी सुकून ने। मर जाए तो मुआफियां रह जाती लोगों की, जिंदा रह जाए तो मुआफियों की वजह बनती रहती। जिंदगी इसी का नाम है। माज ने पहला कांधा दिया इसके जनाजे को और बाकी सब पीछे। मेरी जान हो तुम लारेब, मेरी धड़कनें क्यों ने बंद हो जाती? मैं क्यों जी रहा हूं, मेरी सांसें बंद क्यों ने हो जाती? मैं तुम्हें कैसे मिट्टी में अकेला छोड़कर आओगा अंधेरे में? मैं इतना मजबूत ने।
लारैब पहली बार तुम्हें देखा था जब और जब अब एक बार तुम मेरे लिए इस दुनिया की आखिरी खूबसूरत लड़की थी और रहोगी। मैं तुम्हारा हूं और ता क़यामत किसी का ने किसी का ने। बरसती रात थी। वो भीग रहा था, उसकी कब्र के पास बैठा था। लो तुम्हारी पसंदीदा बारिश एक मजे लो, अब इससे मैं यही हूं। लारैब डरना ने इसने सूरत मुजम्मिल बंद की और सूरत यासीन खोल ली। अब तो इसको तकरीबन ज़ाबानी याद थी। वो सुबह सबसे पहले यहां आता, रात को घर जाने से पहले यहां आता और बैठकर सूरतें पढ़ता रहता। बारिश होती तो सबको वो रात याद आ जाती जब नूर जहां गई थी, जब लारैब गई थी और जब नसरीन की मगरूर औलाद गई थी। जिंदगी कितनी छोटी सी है ना, इसमें सब हो जाता, लेकिन फिर भी का अच्छे ने होता। लारैब चली गई, नूरजहां के बदले कितनों को इंसाफ मिल गया, मास को मोहब्बत मिलकर जादी हो गए, बस भीगी रात में सब बह गया। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।